हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपको सेंट एंजल्स ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से चैप्टर नंबर सेवन को एक्सप्लेन करेंगे। चैप्टर नेम है समास, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं COMPOUND. समास का अर्थ है छोटा करना या संक्षिप्त करना। भाषा में जब अनेक शब्दों को मिलाकर और उन्हें संधि करके एक शब्द बनाते हैं तो उन्हें उसे समास कहते हैं। जैसे सत्य के लिए आग्रह इक्वल्स टू सत्याग्रह, चार राहों का समाहार इक्वल्स टू चौराहा, शक्ति के अनुसार इक्वल्स टू यथाशक्ति, पुरुषों में जो उत्तम हो इक्वल्स टू पुरुषोत्तम। परस्पर, यह समास की परिभाषा। परस्पर संबंध रखने वाले दो या दो से अधिक पदों के मेल से नया शब्द बनाने की प्रक्रिया को समास कहते हैं। समास द्वारा बने शब्द को सामासिक शब्द या समस्त पद कहते हैं। जब समास द्वारा बने शब्द के सभी पदों को अलग-अलग किया जाता है तो उसे समास विग्रह कहते हैं। समास द्वारा बने शब्द में दो पद होते हैं। पहले पद को पूर्व पद और दूसरे पद को उत्तर पद कहते हैं। दोनों से बने शब्द को समस्त पद कहते हैं। समास के भेद, काइंड्स ऑफ COMPOUND. समास के छह भेद होते हैं। फर्स्ट अव्ययीभाव, नेक्स्ट तत्पुरुष एंड थर्ड कर्मधारय, फोर्थ द्विगु, फिफ्थ द्वंद्व एंड सिक्स्थ बहुव्रीहि। फर्स्ट है अव्ययी समास। इस समास को, इस समास में दो शब्दों से मिलकर जो शब्द बनता है वह अव्यय का काम करता है। इसका पहला पद प्रधान होता है और वह अधिकतर अव्यय होता है। जैसे आजीवन, जीवन भर, यथाशक्ति, शक्ति के अनुसार, यथाविधि, विधि के अनुसार, यथोचित, जो उचित हो।
नेक्स्ट तत्पुरुष समास। इस समास के दो पदों के बीच में आने वाले कारक चिन्हों का लोप होता है, जैसे को, से, के लिए, से, का, के, की, में, पर। जैसे माखन चोर, मक्खन को चुराने वाला। तुलसीकृत, तुलसी द्वारा कृत। रसोई घर, रसोई के लिए घर। राजसभा, राजा की सभा।